हेलो दोस्तो मैं हूँ आपका अपना संस्कारिस में सामने आप देख रहे हो रैनो की लौजी बहुत लोगों ने इसको देखा होगा पहले इसके बारे में जानते होंगे और बहुत से लोग ऐसे होंगे जिन्हों नहीं देखा होगा बहुत जबरदस्त गारी थी अब ठीक य पाई जैसे मैंने आपको रोड पर नहीं देखी होंगी तो वह बहुत चीज तो आप देख रहो सामने से जब गाड़ी चलती थी तो यह यहाँ पर और एक महाँ पर इस तरह से जलते थे एक यह चीज नहीं थी बड़ा सा इसका फ्रेंट लूक है जबरदस्त है सिर्फ दिक्कत एक यह है कि आगे की तरफ काफी ज्यादा जुका हुआ है मतलब अगर बात करें हम इसके अप्रोच ए आप यही देखो सामने खड़ी अभी इस समय ट्राइबर का फेस काफी जादा अप्लिफ्टेड लग रहा है उसका आगे से अगर हम देखें एप्रोच एंगल काफी बड़ा दिख रहा है लेकिन यह काफी जादा जमीन को चुई लग रही है रीजन जो था सबसे बड़ा यही रह यहां से इसकी हाइड देखें अच्छी खासी है इस जगह से यह देखो बराबर यह लग बर लेकिन एक दम से स्लोप में आ गया जो हमारा हुड है वो जिसकी वैसे थोड़ा सा लोगों को ऐसा लगा कि यार एग्रेशन नहीं है लुक में चोड़ाई बहुत सब कुछ है इसमें टॉप मॉडल है यह दो हजार सोला की है और शोरूम की अपनी चली बिल्कुल भी नहीं आपको यह निशान वगारे दिख रहे होंगा यहां पर यह आपको दिख रहे हैं इस तरह की निशान भाई जब ओले पढ़ते हैं तो यह हाल होता यह भी एक्जा साल होने वाले तो उसके बाद अगर घड़ी रहे तो क्या कंडिशन होती है क्या क्या दिक्कत आते वह भी अंदर दिखाऊंगा अंदर इंटीर में वह आपको पता चलेगा एजिंग क्या होती है खड़ी गाड़ी की वह दिख जाएगी तो फिलाल दो हजार सोला की तालिस Même च्यालिस सो एमें के करीब और असली चीजह इसका वील बेस अंदर इस पेस होता है तो भाई वो वील बेस पर ही डिपेंड करता है इसका वील बेस है अठाईस सो 10 mm आप यह समझझ लो जो फॉर्चूनर जहाज है भाई उसका वील बेस उसका वील बेस ही साठे सथ मैं आपको बतानों प्रैक्टिकालिटी के हिसाब से तो बहुत जबरदस है जो मात खा जाती है कुछ-कुछ बिना लदे हुए 174 mm है और लदने के बार तो और दब जाता है तो भाई दिक्कते आना लाजमी है तो यह भी एक इशू था उसके साथ आप देख पूरी की पूरी आपको दिख रही है इस तरह से ग्लास एरिया बहुत बड़ा है बहुत जबरदसता है और खामखा की जो शे होती है ऐसे ही ऊपर तक आजाती है मतलब नीचे से लेकर ऊपर तक जो हमारे नी रूम है और लेग रूम है वहां से लेकर सिटिंग रूम है वहां से लेकर ऊपर जो हमारा शोल्डर रूम और हैड रूम आता है वो भी भाई प्रॉपर मिलता है इसमें दरवाजे इतने अबजूद इसमें जो पीछे बूट होता था बूट स्पेस बसता था करीब 210 लिटर के करीब बसता था और आपको यह बता हूँ जो ऑल्टर 800 है उसके बूट स्पेस की बात करें तो करीब 177 लिटर ही आता है बस इन चीहों से आप अन्दाजर लगा सकते हैं उपर रूफ र पुरा लुक दिख रहा है एलोई विल दिखते हैं इसमें क्यों भी टॉप मॉडल जैसे मैंने बताया आपको 195 55 r16 16 इंच के हैं और यह गाड़ी जैसे मैंने बताया चली नहीं है बिल्कुल 3000 किलोमेटर के करीब ही यह सारी चीजा भी स्टॉक में ही है इसकी बिल्कुल जो बड़ी लोगों को निराश कर गई वो था इसका आगे जुका हुआ चहरा वाकई में थोड़ा सा अपलिफ्टेड फेस होना चाहिए था चोड़ा ही अच्छी है लेकिन थोड़ा सा नीचे की तरफ है और वही चीज फिर लुक के मामले में जो मात खा गई वो था रियर रि पर बस वहीं ये एक तरह से जैसे आपको इको दिखती है रोड पर इको बिलकुल बॉक्सी शेफ है अंदर सामान और स्पेस जबरदस्त आता है वह देखो सामने वहां पर यह रहा वह भी बिलकुल सीधी हो जाती अंदर इस बहुत मिलता है वही चीज इसमें थी 1200 CC का इंजन होता था और दो आते से दो पावर जैसे हमारी इसमें आती थी डस्टर में एक आती थी 85 PS और एक आती थी 110 PS की पावर जबरदस्त होती थी 110 PS और साथ में अगर टॉर्क की बात करें तो भाई 245 एनम का रोकिट थी परफॉर्मेंस के मामले में कोई दिक्कत नही गता है यहां पर एक दो तीटन पार्किंग सेंसर मिल रहा है और अगर खोलने की बात गहलों भए पुराना वाले टाइम बिल्कुल यहां से इस तरह से खुलता था अभी इंटीर जब दिखाऊंगा तबंदर का कहानी बताऊंगा आपको इस तरह से आपको मिलता है स्टॉप लैंप एक यह हुआ और इधर हुआ आप यह चीज़ बिलीफ करो यह नीचे खाली फॉल्स है कुछ नहीं है नीचे यहां पर यहां कोई लाइट नहीं है और आपको ग्राउंड क्लेरंस बता दिया और आप यहीं देखो इसमें वही कंपनी की गाड़ी है उससे लैंट कम है और फिर भी 205 mm का ग्राउंड क्लेरंस है कितने प्रैक्टिकल है लेकिन यहां पर जहां उंचा होना चाहिए था इसमें अबस 174 ही दिया है सारी चीज है चलते हैं जारा इसके अंदर और यह मिल रहा है आपको डो ट्रिम जैसा मैंने बताया गाड़ी खड़ी हुई थी करीब दो साल होने वाले है और अंदर मोल्ड वगएरा जो फंगस वगएरा होती है जो पुरानी गाड़ी खड़ी रहे तो क्या हाल होता है नमी में क्यों यहां पर यह डूल टोन में दिया हुआ आपको यह देखो चारों की चारों पर मिल जाती है आपको और यह बटन हो गया है बाखी की जो पावर विंडो है उनको इनक्टिव करने के लिए और बाखी कोई कट्रोल नहीं है क्योंकि हमारे ऑवर दिया है उनको एलेक्ट्रिकल दिए अंदर जो इस पेस प्रैक्टिकल इस वह जवर्दस तरीके से दिया हुआ है सिट यहां पर दिया हुई आपको अंडर थाई सपोर्ट बहुत बढ़िया लग रहे देखने में यह देखो जरा वाई कितना बड़ा अंडर थाई सपोर्ट एक बार इसको करते हैं जरा पी पर और यह देखने में तो यह लग रही है जैसे बिल्कुल कोई टैक्सी बगारा के लिए बनी हुए लेकर इसमें बहुत बढ़िया दिया है सबसे पहले चीज इसको जरा ओन करते हैं यहां पर और यह देखो तो इस तरह से हमारा क्लस्टर है और क्लस्टर में दोनों खड़ी रहती है लिए और यहां पर कंट्रोल साब को मिल हुए और बाकर यह देखो यह यह देखो यहां बहुत है यह दिया हूँ यह यहां पर यहां पर और यहां पर हमको मिलते हैं यह detect दिया हुआ यहां पर और यह रहा हमारा जो काफी पुराने टाइम से चलता आया था इसमें भी आया फिर आपको फर्स जन्रेशन जो कुईड मिली उसमें भी यहां को मिला में सिस्टम साथ इंच का है लेकिन बाइंडूर्ड और वगारा कुछ नहीं था सिर्फ आप गाने व हो गया क्रूज यहां से क्रूज कंट्रोल ओन हो जाता है सैट यहां से करेंगे हम और जो कंट्रोल है ओन आफ करने का वह यह रहा ठीक और उसके लाव इसी को ही हम इधर कर देते हैं अगर यह देखो लिमिट मतलब इसमें आप लिमिट भी लगा सकते हो अगर किसी को आप दे रहे हो तो स्पीड की लिमिट भी इसमें लग जाएगी कितने बड़िया चीज है कितना बड़िया फीचर है यह भी हो गया है और उसके बाद नीचे यह का फोल्डर होगा यहां बार वर्ट का सॉकेट अभी पीछे की रोज होना उसमें भी आपको दिखाता हम कुछ ब रहे रखने के लिए इस तरह से ग्लास एरिया बहुत बड़ा है काफी बड़ा ग्लास है यह देखो और यहां देखते हैं बाइज़र और मेरा सिर यह आ रहा है जगह और कितना जबर्दस्त ऐसे मेरे को हाथ उठाने पट रहे इतने उचे इतना ही ज़्यादा इसमें है यही चीज थोड़ी सी इसमें कहते हैं कि एक्सफेक्टर मिसिंग हो गया अंदर बैठने में ऐसा नहीं लग रहा है मैं बड़ी गाड़ी में बैठा हूं जो इस तरह की इतनी लंबी हो इतना बड़े वील बेस की और बाहर से देखने हैं बड़ी गाड़ी यही चीज़े कुछ कम्यों में है इसकी जो इतना सक्सेस्फुल नहीं बना पाई इसको यह आपने पूरा देख लिया आम रास यहां पर दिया हुआ इस तरह से और ठीक है बाक पीछे की तरफ पीछे क्या कहानी दी हुई है वह बताते हैं इसमें नहीं है तो भाई ठीक है अब जड़ा पीछे आते हैं तो भाई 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 इस तरह से खुल गया अपना बड़ा सा दोर और यहां पर जैसे मैं ना पता है कि इसमें फंगस वहरा आ गई थी तो भाई यह रखा हुआ है कपड़ा यह लगा हुआ था इसमें फैब्रिक और यहां पर वैसे ट्रिम है बॉटल होल्टर नीचे दिया हुआ है ऐसे सीधी बॉटल ऐसे लेटी आएगी और बाकि इस तरह से यहां पर ग्रिल वगरा दिया चलो अब आती है में चीज सीट सीट हो नहीं नहीं यहां पर ऐसे लेट थी है और जो टंबल होती है वह उधर वाली सीट है जैसे आज की उसमें उस टाइम की है मैं देख रहा था कहीं इसमें भी दे रख्खा और आमरेस दिया हुआ है क्या बात है लेकिन बिल्कुल खतम ही है यह तो किसी काम का नहीं कप होल्ड जरूर दिये हुआ है और अगे भी अजस्टेबल है और यह चीज दिख रही है मेरको यहां पर यह आपको लंबर सपोर्ट इसमें दिया हुआ है क्या बात है मतला अब तो कंपनिया भूली चुकी है इसको और उस टाइम पर दिया होता है डस्टर में भी आता था यह फीच और में चीज देखो यहां पर भी आपको एड़स्मेंट भी दिया हुआ है यह रहा कंट्रोल स्वीच और एसी वैंट दोनों साइड आपको यहां पर दिया हुआ है बीच के लिए अलग से लेंप दिया हुए है मतलब फर्स रौ के लिए लेंप हो गई सामने सैकिंड रो क थे यहां पर वह उसके साथ साथ बारा वल्ट का सॉकेट यहां पर भी दिया यह देखो और थर्ड रो के लिए भी अलग से लाइट है क्या बात है मुझे याद आ रही है समय क्रेटा का बेस मॉटल जो है और चाहे हुंडे की बात करें हुंडे के बेस मॉटल में वेन्यू में भी देख लें बीच में केवल लैंप आता है आगे वालों के लिए लैंप ही नहीं है और यहां पर तीनों रो के लिए अलगला लैंप और साथ में तीनों के लिए यहां पर लास्ट रो के लिए भी सेपरेट दिये हुं हमको एस इवेंट बहुत बढ़ी है चीज़ यह आपको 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 कितना ही बूट स्पेस मिल रहा है क्या ही कहने इसके करीब और उपर ही लग रहा है मुझे क्योंकि काफी ज़्यादा हाइट है इसकी अभी मुझे नंबर में नहीं पता लेकिन फिलाल जब यहां पर सीटें लगी होती है तो इतना बूट स्पेस मिलता है यहां से यहां तक का आपका पूरा और करीब 207 लिटर का बूट स्पेस वह है इस तरह ऐसे और यहां पर हमारा डोर ट्रिम इस तरह से खुल जाता है बिल्कुल यह ओमनी वैन है उसी टाइप से खुलता है इतना बड़ा डोर करते हैं इसको बंद और एक बार सीट को टंबल करके देखता हूँ है तो भाई यह तो हो गई लेकिन यह ऐसे खुद से पल्टा नहीं मार रही यहां से हमको ऐसे लिट करना है इसे अभर उधर की भी लिट करके देखते हैं कहीं ऐसा ही तो सीन नहीं इस रब्रबही चमतकारी हो जाए कुछ इसको चलो कर दिया हमने हाँ वाई क्या वात है आ पूरी की पूरी यह आगे होगी थोड़ी सी इसको आगे ही करते हैं और आपको एक बार बताते हैं जारा वाई क्या ही जबर्दस इस पेस बन जाएगा इसका इसको करा हमने पीछे और अरे जबर्दस्त क्या बात है मतलब यह चीज तो किसी में भी नहीं है मैं कुछ ट्राइबर में मिस्करता है ट्राइबर की जो सिक्स्टी वाला पॉर्शन है यह वाली सीट में जो यह पूरा फोल्ड होगे ना यह बैक वाला हिस्सा भी पूरा लेट नहीं पाता था और लिए तो क्या ही कहने देखना जाना इस पेस वाई साथ अब इसमें गद्ध्य वद्ध्य विछा के अगर हमें कैम्पिंग पर जाना है ना तो कितना ही स्पेस इसमें मिल यह ना मैं एक नहीं रखावाई लोजिंग यह आपको लाजिंग बाहर करने की जुरत नहीं पड़ काफी यादा नीचे दिया हुआ है कि हम ऐसे ही अंदर को चड़ जाएं अगर यह उंचा दिया होता बाकी गाड़ियों की तरह तो थोड़ी दिक्कत होती काफी यादा नीचा है लुक वाइस इन चीजों की वैसा थोड़ी सी बोरिंग हो गई गाड़ी लेकिन अगर ऐसे दे तब यह है पूरी गाड़ी आपने देखी में जो इसके मतलब हम निगेटिव कहें जिसकी वैसे नहीं चल पाया प्रोड़क्ट सबसे पहली चीज जो इसका ग्राउंट क्लेरेंस है वो दूसरी चीज जो इसका वील्स बॉड़ी मतलब बड़ी लगती है और वील्स जो इस हो रखी थी मतलब 16 की बात करो जब किया गाड़ी है उस समय अच्छी खासी बिकती है क्योंकि अटिगा तो तब भी विकती दिना लेकिन फिर भी जो प्राइजिंग है वो काफी उची थी और दूसरी जो एग्रेसिव डिजाइन होना चाहिए तो वह नहीं हो पाया लो आप पूछ भाई खरीदे या नहीं खरीदे खरीदने वाला तो सिस्टम इस समय है नहीं लेकिन इंजन आप्शन मैंने आपको बताई दिया हां माइलेज माइलेज भूली आता तो माइलेज भाई 20 का दे देती थी बिल्कुल 21 के एरांड देती है यह जो 85 PS वाली आती और यह 110 PS वाली है यह आपको देती है 20 के करी वह एक किसका देती थी और अगर टॉर्क की बात करें तो 85 PS में यह गाड़ी देती थी आपको 200 Nm का टॉर्क और वही 110 PS में देती है 245 Nm का टॉर्क और एक चीज़ और निगेटिव थी भाई यह थी फ्रेंट विल्कुल गाड़ी कैसे लिए बताना ज़रूर आपको एक experience शेयर करना था आपके साथ कि ऐसे प्रॉडक्ट आए है कुछ टाइम से पहले थे या फिर यह कहे प्रैक्टिकालिटी के चक्कर में जो लुक है लुक नहीं देपाई कंपनी तो अपनी राएज दो रुखना अपनी उपन चैनल को जाहे हैं